जय हिंद। आज का वीडियो कुछ अलग होने वाला है। बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जो Bihar police, Bihar fireman, Bihar SI इस तरह की जॉब को क्वालिफाई किए हैं और उन लोगों का जो है कुछ अटपटा टाइप का क्वेश्चन आता है कि सर गन रख सकते हैं, गन कब मिलती है, किस तरह की गन मिलती है, मतलब कि गन मतलब कि राइफल आपको किस तरह की मिलती है, रख सकते हैं या नहीं रख सकते, इस तरह के। स्पेशली जो फायरमैन वाले कैंडिडेट हैं इन लोगों का जो है काफ़ी सारा कमेंट आता है कि सर गन रख सकते हैं या नहीं। कुछ लोग ड्राइवर का भी तैयारी कर रहे हैं, मतलब कि Bihar Police ड्राइवर, वो लोग भी कमेंट करते हैं कि सर गन रख सकते हैं कि नहीं। तो देखिए आज का जो वीडियो है इसमें मैं आपको क्लियर कर दूंगा कि देखिए किनको किनको गन रखने को मिलता है और गन रखने से कितना आपको फ़ायदा मिलता है, किस तरह के आप टसन में जीत सकते हो, कितना अपने आप को स्ट्रॉन्ग फील कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आपको मैं इस वीडियो में बता दूंगा कि गन रखने से क्या आपको फ़ायदा है, क्या आपको। तो चलिए वीडियो को पहले बताना चाहूँगा कि जो Bihar Police के हैं, मतलब Bihar Police हो गए या BMP वाले हो गए या GRP वाले हो गए या जितने सारे Bihar Police के स्पेशल फोर्से हैं, ये जितने सारे हैं इन लोगों को गन मिलता है। लेकिन जो Bihar Police fireman है इनको गन की कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब कि राइफल या बंदूक जो भी कह लो गन, इनको कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए इनको जो है गन नहीं मिलता है। मतलब कि राइफल या गन बंदूक जो भी बोल लो इनको नहीं मिलता है। मतलब Bihar Police fireman के जो भी कैंडिडेट है उनको राइफल गन बंदूक कभी नहीं मिलेगा, ना ट्रेनिंग में मिलेगा, ना आफ्टर ज्वाइनिंग मिलेगा, ना ड्यूटी पीरियड में मिलेगा, क्योंकि आपको ज़रूरत ही नहीं है। और अभी मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि कितना फ़ायदा है गन रखने में, उसको आप सुनिएगा तो आप कहिएगा यार गन रखना तो बहुत ये टफ काम है, इसको नहीं रहता तो काफ़ी अच्छा रहता है, ठीक है। तो अभी आपको क्लियर हो जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी है जो Bihar Police fireman के जो तैयारी कर रहे हैं या जिनका रिजल्ट हुआ है उनको बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी है गन के बारे में जानना कि गन रखने में ये होता है वो होता है, ठीक है। तो मैं अभी सब आपको क्लियर कर, जो भी है Bihar Police के कैंडिडेट उन लोगों को गन रखने को मिलते हैं। गन जो है काफ़ी तरह की मिल सकती है, मतलब इंसास हो गया, SLR हो गया, पिस्टल हो गया, ठीक है, बहुत तरह की आपको गन देखने को मिल सकती है जब जाइएगा आपको विभाग में। जी मतलब जिस तरह के आप क्षेत्र में रहिएगा, जैसे स्पेशल फोर्स में रहिएगा तो आप स्पेशल गन्स देखने को मिलेगी, अगर आप नॉर्मल थाना वाना क्षेत्र में है तो आपको भी दो चार तरह की गन देखने को मिलेगी, ठीक है। ड्राइवर है Bihar Police ड्राइवर, इनको भी गन नहीं मिलता है, लेकिन ऐसा नहीं है इनको नहीं मिलता है तो ये गन के साथ नहीं घूमते हैं, क्योंकि ये भाई ड्राइवर हैं तो ड्राइवर की गाड़ी में जो है दरोगा जी भी बैठेंगे, इंस्पेक्टर साहब भी बैठेंगे। अगर ये मान लेते हैं किसी थाना के ड्राइवर हैं तो थाना में जितने लोग हैं सब लोग उस गाड़ी से भ्रमण करेंगे। अगर ये CO साहब के ड्राइवर हैं तो उस तरह के लोग CO साहब बैठेंगे, उनके जो गनर होंगे वे बैठेंगे। तो ऐसा बात नहीं है जो Bihar Police ड्राइवर की तैयारी कर रहे हैं उनको जो है गन मिल भी सकती है, नहीं भी मिल सकती है, ठीक है। तो मतलब वो गन के साथ रह सकते हैं। अब बात करते हैं Bihar Police fireman वाले जो स्पेशली गन के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं कि सर गन हमको गन चाहिए, गन चाहिए। तो गन जो है आपको तो पहली बात मिलेगी नहीं, और दूसरी बात मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि गन की आवश्यकता आपको क्यों नहीं है। जो आप लोग सोच रहे हैं कि आप गन रखिएगा तो आपको जो है पावर आ जाएगा और आपके पास जो है एक अलग अंदाज में रहिएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। गन रखना सबसे टफ काम है।
क्योंकि जो गन होता है सरकारी होता है, आपका पर्सनल तो गन है नहीं कि आपने जो है उसका लाइसेंस करवाया है और आप गन रख रहे हो, तो इस तरह की कोई व्यवस्था है नहीं, वो होता है सरकारी। आपको जो है उसको अपने जान से भी ज़्यादा हिफाजत करना पड़ता है। एक एक जो बुलेट होता है उसका आपको हिसाब देना पड़ता है। आपको जो है बहुत केयरफुली जो है कोच से गन लेना होता है, लेके उसके बाद से ड्यूटी पे जाइएगा तो ड्यूटी में जाएगा तो ड्यूटी कैसा भी हो सकता है, समझ रहे हो ना, कैसा भी बोले तो कि हर तरह की आपको ड्यूटी देखने को मिलती है। जैसे भीड़ भाड़ में जा सकते हो, नॉर्मल जगह पे भी जा सकते हो, VIP duty में जा रहे हो वहाँ पे कोई हमला हो गया तो इस तरह से जो है शरीर का नुकसान होगा। इस साथ साथ अगर गन में कोई त्रुटि आ गई या गुम हो गया तो इस तरह से आप पे FIR हो सकता है। एक बुलेट भी खो जाता है तो बहुत बड़ा जुर्म हो जाता है, समझ रहे हो ना, भले उसका इस्तेमाल नहीं किए लेकिन खो गया तो बहुत बड़ा एक जुर्म होता है। तो आपको आपके ऊपर FIR लिखा जा सकता है, आपको जेल हो सकता है, उम्र कैद हो सकता है, इस तरह की भी सज़ा प्रावधान है, समझ रहे हो ना। तो गन रखने वाले ये नहीं है कि बहुत चैन से जीते हैं, एक तरह का समझ लो कि बहुत बड़ा टेंशन रहता है। खैर तुम पुलिस वाले हो तो गन रखना तो एक कंपलसरी है, मजबूरी है, जो भी बोल लो, लेकिन गन रखना बहुत टफ होता है। इसलिए जिसके पास गन नहीं है, अच्छा पुलिस फायरमैन वाले हैं या कहीं के फायरमैन वाले हैं, उनको गन की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, इसलिए वो गन नहीं रखते हैं और उनको जो है एक ये टेंशन नहीं रहता है।
Bihar.
क्योंकि जब भी आप ड्यूटी में जाओगे, अपने गाड़ी के साथ जाओगे, आग बुझाओगे, घर आ जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन गन रखने वाले क्या करते हैं, घर भी नहीं जा सकते, कहीं इधर उधर प्राइवेट जगह पर नहीं जा सकते, जब भी जाओगे आप अपनी यूनिट के साथ जाओगे, ठीक है। तो गन रखना बहुत टफ है, इसको आसान मत मानो। अगर आपके पास गन नहीं है तो बहुत बढ़िया है, गन रखोगे तो बहुत ज़्यादा टेंशन रहता है, ठीक। इसको लेके आप लोग टेंशन में मत रहो कि गन मिल जाता तो बहुत मज़ा होता है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है दोस्तों। उसको आप अपने पर्सनल काम के लिए कभी भी यूज नहीं कर सकते हो। और जो सोच रहे हो कि गन रखोगे तो डरवा देंगे, धमका देंगे या कोई टसन होगा, तो ऐसा भी बात नहीं है। पब्लिक इतनी बेवकूफ़ नहीं है। और गन चलाने के लिए भी आपको किसी से परमिशन लेनी पड़ती है, तब आप जो है गन चला सकते हो, ठीक है। तो इतना आसान भी नहीं होता है। तो जिसके पास गन नहीं है बहुत बढ़िया है। तो जो भी Bihar Police fireman के जो भी कैंडिडेट है, जो तैयारी कर रहे हैं या जो सिलेक्टेड हो गए हैं, उनको कोई आवश्यकता नहीं है और जो है वो गन के बारे में ज़्यादा ना सोचे, ठीक है। और आपको जो है कहीं गन नहीं मिलता है, ना ट्रेनिंग में ना ड्यूटी में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले कोई नेक्स्ट अपडेट में। जय हिंद।